इस वीडियो में हम लोग आर्टिल 26 के बारे में जानेंगी आर्टिल 26 भी राइट टु फ्रीडम आफ रिलीजन के अंतरगत आता है धर्म की स्वन्तिता था कि अंतरगत यह आपकी अनुष्य जो है वो वन्दन की गई है आर्टिल 25 और 26 में अंतर पस इतना ही है कि जो भी ची अधिकार एक प्रोवाइड करता है धर्म की स्वातनतिता को ले करके और जबकि 26 का जो अनुष्य है वो एक सामुहिक समू को एक ग्रुप को एक रिलीजन को यह अधिकार जो है धर्म की स्वातनतिता का वो यह प्रोवाइड करता है तो यह धियान लग सकते बस इतना ही मुहिक सम्मू है हर धर्म को वह अधिकार प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू वह अपनी अधिकार establish कर सके अपने institutions को maintain कर सके धर्म से related या फिर charitable purpose से वह आपका use कर सके जैसे अगर आप कोई भी धर्म से अगर belong करते हैं तो हर धर्म का यह अधिकार है कि वह अपनी जो practice है जो धर्म की स्वतनता है उसको वह enjoy कर सकते हैं यहां पर हर धर्म को यहां पर यहां पर बताएगा है यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी जवजस्ती किसी से कोई भी टैक्स जो है वो वसूला नहीं जाएगा उसको लेकर के यहाँ पे बात कही जा रही है किसी भी धार्मिक या मुल्थ प्रियोजनों के लिए संस्थाओं के स्थापना और पोशन का यहाँ पे अधिकाल जो है वो यहाँ पे इसके तरत यहाँ एक रिलीजिन को एक धर्म को यहाँ पे यह प्रोवाइड करता है आप अपने धर्म को विश्यक कारियों का प्रवन्द करने का अधिकार भी आप कर सकते हैं यहाँ पे भी साब कहा जा रहा है कि जो भी practice आपको करना हो जो भी अप धर्म से related चीजियों को manage करना हो वो आप असानी से कर सकते हैं उसमें किसी भी तरह का कोई भी रुकावाट नहीं है, यह हर एक धर्म के बारे में यहाँ पर यह बात कही जा रही है, एक सक्षन ऑफ सोसाइटिस को लेकर के यहाँ पर बात कही जा रही है, इसके साथ हर धर्म के जो है, वो उसके पास मुवेवल और इमेवल प्रोपर्टी आप देख सकते हैं सब्सक्राइब कोई भी मस्जिद हो गया फिर मंदिर हो गया घृद्वार हो गया उसके पास हमेशा जरी आज पासा आपको खाली जमीन देखने को एक तरह से प्रोपर्टी आप देख सकते उसकी प्रोपर्टी जह वह प्रॉपर्टी जो है कर देंडलों को प्राक्टिस करने के लिए लंगर वगरह हो गया या पर के जो भी पार्ट से सबस्केर मंदीर वजजित मैं प्राक्टिस के जारी है वह सारी जो है उन्यविल प्रbaby के अंदरगत आती है तो यहां पर जितने भी चीजे हैं यहां पर ऐसे संपत्य का विदी के अनुसार प्रासासन करने का भी अधिकार यहां पर उस धर्म के ग्रूप को यहां पर प्रोवाइट किया जाता है व्यक्तिगत अधिकार को गारेंटिए देता है जहां पर हम लोगे ने स्टार्टिक में डिसकस किया ड़बख एक संप्रदाय यानि उनके भागों इसके अनुभागों को यह अधिकार यहां पर धर्म के अनुभागों को यहां पर अधिकार जो है वो प्रोवाइड करता है हर एक चीज जो 25 में हम लोग ने डिसकस की से महीं से आपको 26 में भी देखने को मिलेगा अंतर बसलते बस इतनी ह जबकि 25 की बात करें तो यह बेसे कि अनुभागों को यहां पर हर एक धर्म को यहां पर प्रोटक्ट करता है 26 अनुचे जबकि 25 की बात करें तो यह बेसेकली राइट अंदर अर्टकर 16 और अलसो सब्जक्ट टू पब्लिक ओडर यहां पर देख सकते हैं वह एक तरह से पब्लिक ओडर यहां पर प्रोटकरता है लेकिन किसी भी प्रोविजन से रिलेटेड जो फंडमेंटल राइट से उसको लेकर करके अन इसके अलावा अने प्रावधानों में यह कोई भी अधिकाल जो है वह प्रोटकर नहीं करता तो इसी से रिलेटेड यह अनुश्यत 26 था अई होप यह आपको कवर हो गया होगा मिलते हैं अगले लेक्चर में चहांपे 27 अनुश्यत के बारे में हम लोग डिटेल में कवर करेंगे